हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार, जय जोहार, जय Chhattisgarh, जय भारत। आज हम लोग कंप्यूटर में कुछ अलग तरह की क्लास लेने का सोच रहे हैं। मतलब कंप्यूटर में सभी तो पढ़ाते पढ़ते हैं, लेकिन कुछ कुछ डाउट्स है जो सभी के रहते हैं, वो डाउट्स क्लियर करना बहुत ज़रूरी है एग्ज़ाम के पहले। तो मेरे से जितना हो सकेगा उतना डाउट मैं क्लियर करने का प्रयास करूँगा आप लोगों को। और अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा वीडियो और ये जो जानकारी है तो चैनल को लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे। तो हम लोग समय बर्बाद ना करते हुए टॉपिक पे आते हैं, जैसे Memory topic. तो Memory topic जो है छात्रावास अधीक्षक में एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें से अक्सर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है और उस टॉपिक में बहुत सारे डाउट्स होते हैं। तो उस डाउट्स को हम यहाँ पे आज क्लियर करेंगे। ठीक है दोस्तों, पढ़ना पढ़ाना तो अलग ही हो जाता है, डाउट्स क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो वो डाउट हमको अगर क्लियर नहीं हुआ तो हम एग्ज़ाम में वही गलत आंसर टिक करके आएंगे और हम हमारा वो आंसर जो है गलत हो जाएगा। तो वो ऐसा ना हो करके मेरा प्रयास ये रहेगा कि जहाँ तक हो सके उस डाउट को क्लियर करना दोस्तों। तो आप लोग का अगर सपोर्ट रहेगा तो आगे भी वीडियो बनता रहेगा इस टाइप का। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं Memory topic में जो जो डाउट है। <clears throat> तो पहला डाउट ये होता है कि जो आता है क्वेश्चन, सीडी और डीवीडी जितने भी ऑप्टिकल डिस्क है तो उसमें डेटा को लिखने और पढ़ने के लिए कौन सा क्या यूज़ करते हैं। तो उसमें बिना निसंदेह आंसर उसमें लाल कलर का लेज़र किरण का प्रयोग करते हैं, ये हमारा आंसर उसमें हमेशा लेना, ठीक है। ये तो हो गई सीडी की बात। अब आते हैं हम लोग कि कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई, मेमोरी इकाई कौन सी लेंगे, तो उसमें लेंगे हम बिट, ठीक है। और सबसे बड़ी इकाई अगर आती है तो उसके लिए हम लेंगे geobyte, G E O P B Y T E, geobyte, ठीक है। जैसे हम लोग कंप्यूटर से बहुत सारा डाटा, पिक्चर, वीडियो जो भी हो उसको हम अगर सी डी रोम में डाल रहे हैं तो सी डी रोम में अगर हम उसको डाल रहे हैं तो उसको हम हमेशा बर्निंग बोलेंगे, ठीक है। और सी डी रोम से अगर हम कंप्यूटर में डाल रहे हैं, है ना, तो उसको हम रैपिंग या ripping, R I P I N G, उसको जो भी आप बोलते होंगे वो उसको बोलते हैं। तो इसमें कन्फ्यूज़न बिल्कुल नहीं होना चाहिए। Computer to C D ROM हमेशा बर्निंग होगा, ठीक है। एक डाउट है कि कंप्यूटर में हम लोग कोई भी डाटा को डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में चला जाता है, ये तो सबको पता है, काम सामान्य सी बात है। लेकिन रिसाइकल बिन में अगर चला जाता है तो कंप्यूटर में उसका मेमोरी जो रहता है उस फाइल जैसे वो सौ एम बी का रहा होगा उसको हम डिलीट कर दिए, रिसाइकल बिन में चला गया, तो क्या वो मेमोरी पूरा खाली होता है कंप्यूटर से सौ एम बी? वो नहीं होता है। वो पूरा डिलीट करके कंप्यूटर से हम लोग पूरा कंप्लीट डिलीट हो जाएगा तब जाके वो उसका मेमोरी खाली होता है। रिसाइकल बिन में अगर पड़ा रहेगा वो डाटा तो आपका कंप्यूटर का जो स्पेस है वो खाली नहीं होता है, मेमोरी स्पेस फ्री नहीं होता है, ये ध्यान रखेंगे आप लोग।
और कंप्यूटर से कम्प्लीटली डिलीट डिलीट करने के लिए शिफ्ट प्लस डिलीट दबाते हैं हम लोग, जिससे कि वो डायरेक्ट रिसाइकल बिन में ना जाके वो डायरेक्ट कंप्यूटर से हट जाता है और उसका स्पेस भी फ्री हो जाता है। जो हार्ड डिस्क है वो बहुत सारे ट्रैक्स में, अंदर में ट्रैक्स में बटा होता है और उसी ट्रैक्स के अंदर बहुत सारे सेक्टर्स रहते हैं जिसमें कि डाटा हमारा स्टोर होता है। दोस्तों मैं ये जो भी डाटा, जो भी डिटेल बता रहा हूँ उसको आप सिर्फ सुनते जाइए ध्यान से, आपको बहुत सारा डाउट क्लियर होते जाएगा। आपको ऐसा लग रहा हो कि क्या बोल रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, मैं बहुत अंदर की जो डाउट है उसको क्लियर करते जा रहा हूँ। आप लोग अभी तक पढ़े होंगे, कोई भी बुक पढ़े होंगे, ये सब डाउट ज़रूर आया होगा। तो एक और डाउट है कि कॉम्पैक्ट डिस्क जो है सिक्वेंशियल एक्सेस है कि डायरेक्ट एक्सेस है कि क्या है, हमेशा कंफ्यूजन है। तो कॉम्पैक्ट डिस्क जो होता है सीडी, उसको हमको डायरेक्ट में भी और सिक्वेंशियल बोथ एक्सेस है, वो दोनों में लेना है, वो दोनों एक्सेस है। और जो हमारा सिक्वेंशियल एक्सेस अगर जो हमेशा पूछता है, हमेशा सिक्वेंशियल एक्सेस अगर क्वेश्चन आया तो सीधा मैग्नेटिक टेप डालना है, आंसर में मैग्नेटिक टेप ही आएगा। अच्छा, जिपिंग क्या होता है? जिपिंग मतलब ये होता है कि बहुत सारा फाइल फोल्डर को मिला के एक बड़े से फोल्डर के अंदर डालते हैं जिसके अंदर कंटिन्यू वो सिक्वेंशियल एक्सेस में रहता है, तो उसी को हम लोग जिप फाइल बोलते हैं, वही जिपिंग है हमारा। और ब्लू रे डिस्क है, तो ब्लू रे डिस्क की क्षमता आप सबको पता होगा, नहीं पता हो तो जान लीजिए, पच्चीस जी बी से पचास जी बी की है। जो एच डी डी लिखा रहता है वो हार्ड डिस्क ड्राइव है, वो हमेशा मैग्नेटिक ड्राइव उसमें आंसर लेना है। सी डी और डी वी डी जहाँ भी दिखा वो ऑप्टिकल ड्राइव है, हार्ड डिस्क दिखा मैग्नेटिक ड्राइव है, ठीक है। सबसे छोटी यूनिट होती है बिट, उसके बाद आता है निब्बल, उसके बाद आता है बाइट, उसके बाद आता है किलो बाइट, इस टाइप का करके सबसे लास्ट में आता है जियो बाइट। सीडी या डीवीडी जहाँ भी सी डी आर और सी डी आर डब्ल्यू लिखा रहता है तो सी डी आर मतलब रिकॉर्डेबल होता है, सी डी आर डब्ल्यू मतलब रीराइटेबल होता है। अब सी डी आर रिकॉर्डेबल मतलब सिर्फ एक बार उसमें लिखा जाएगा, दोबारा उसमें नहीं लिख सकते और कई बार पढ़ सकते हैं, लेकिन लेकिन रीराइटेबल में जो लिखा हुआ है उसको दोबारा हम मिटा सकते हैं, कितने बार भी मिटा सकते हैं। जिसकी भी तैयारी बहुत बेहतरीन चल रही है वो इस जानकारी को कनेक्ट कर पाएगा और उसको बहुत मज़ा आएगा और वो सोचेगा कि बहुत अच्छा जानकारी मुझे डाउट जो मेरा क्लियर हो गया। तो फ्लैश ड्राइव जो होता है, फ्लैश ड्राइव में हमारा पेन ड्राइव आएगा, वो कितने बार भी लिखा जाता है। जैसे सी डी आर होता है, सी डी रोम होता है, सी डी आर डब्ल्यू होता है, वैसे ही एक सी डी डी ए होता है। सी डी डी ए मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क डिजिटल ऑडियो। दोस्तों एक होता है एच वी डी, जिसको हम बोलते हैं होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क, उसका कैपेसिटी होता है three point nine T B, जो कि सबसे ज़्यादा है अभी तक हम लोग जो भी पढ़े हैं उसमें। एक क्वेश्चन आता है हमेशा, मैग्नेटिक टेप, वीडियो तथा टर्मिनल का समूह जो सामान्यतः एक मास्टर के अधीन है, तो उसका आंसर हमेशा सिलेंडर सरफेस ट्रैक ना होके एक जोड़ सकते हैं एक ट्रिक टाइप का मास्टर क्लस्टर, तो इसका आंसर आएगा मास्टर का, जहाँ भी मास्टर लिखा वहाँ का आंसर का क्लस्टर आएगा। और अभी 2023 तक जो यूएसबी पेन ड्राइव है, फ्लैश ड्राइव, उसकी अभी अधिकतम कैपेसिटी अभी दो टीबी तक उपलब्ध है मार्केट में 2023 तक। अभी 2024 में अगर हम लेंगे तो और अधिक बढ़ गया होगा, लेकिन 2023 तक वो दो टीबी तक का फ्लैश ड्राइव हमको उपयोग मिलता था। दोस्तों जो स्टैटिक रैम होता है ना, एस रैम, वो डाटा रिफ्रेश करने के भी काम आता है। स्टैटिक रैम और एक डायनेमिक रैम होता है, उसमें से स्टैटिक रैम जो है वो डाटा रिफ्रेश टेक्निक के काम आता है दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, जहाँ भी कहीं पीडी लिखा रहेगा मतलब पेन ड्राइव है वो, और विनचेस्टर, विनचेस्टर जो हमेशा मैग्नेटिक डिस्क का आंसर लेना है उसमें। और एक ऐसा रैम और है अभी हमारे पास जो बिजली आपूर्ति ख़त्म होने के बाद भी वो चलता है, तो वो हमा-, हमारा होता है एफ रैम। अच्छा, एक हम आपने सुना होगा बफर मेमोरी, तो बफर मेमोरी हमेशा प्रिंटर से रिलेटेड रहेगा, जो कि प्राइमरी मेमोरी है, अस्थायी मेमोरी है, ठीक है, तो वो हमेशा प्रिंटेड, प्रिंटर से रिलेटेड रहेगा दोस्तों। एक क्वेश्चन पूछता है एम पी जी वन किसके लिए डिज़ाइन किया गया है, तो वो सी डी के लिए डिज़ाइन आएगा। रैम तो वोलेटाइल मेमोरी होता है, लेकिन एक नॉन वोलेटाइल रैम भी होता है जिसको हम फ्रैम बोलते हैं, एफ आर ए एम, वो होता है फेरो इलेक्ट्रिक रैम, उसको हम एन वी आर एम भी बोलते हैं, non volatile random access memory. तो उसके अंतर्गत ही फ्रैम आएगा और उसे ही हम फेरो इलेक्ट्रिक रैम बोलते हैं, जो कि बिजली आपूर्ति ख़त्म होने के बाद भी उसमें डेटा स्टोर रह सकता है, स्थायी रैम है वो, स्थायी रैम। अभी तक हम लोग कभी भी देखते हैं तो अस्थायी रैम होता है, लेकिन ये स्थायी रैम है। एक आता है हमारा सी डी और WORM, W O R M, write once read many. तो सी डी और डब्ल्यू ओ आर एम जो वॉर्म है वो दोनों एक ही हैं। और एक आता है हमारा डी आई एम एम, उसका फुल फॉर्म होता है ड्यूअल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल, जो कि फास्ट डाटा ट्रांसफ़र होता है, चौंसठ बिट तक का होता है उसका स्पेस। एक होता है C M O S. C M O S क्या है? ये जो है हमारा जो है इसका फुल फॉर्म होता है कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। ये कंप्यूटर का एक स्थायी मेमोरी चिप है, मतलब जो मदरबोर्ड में रहता है ना, मदरबोर्ड में रहेगा और इसके साथ एक बैटरी जुड़ी होती है। तो जैसे हम लोग कंप्यूटर को बंद कर देते हैं और सुबह उठ के देखते हैं तो समय टाइम सब चीज़ सेम बता रहा है वो, तो वो सी एम ओ एस के कारण ही होता है। सी एम ओ एस का वही काम है, उसको वो मैनेज रख। फ्लॉपी डिस्क को हम लोग डिस्केट भी बोलते हैं, ये एकदम अच्छे से याद रखेगा। और सी पी यू का निर्माण हमेशा ऑप्शन में लेना है, सिलिकॉन के एक चिप के रूप में होता है C P U. C P U के अभिन्न घटक जो है A L U, C U और रजिस्टर हैं, और रैम सी पी यू का भाग नहीं है। रैम को दोस्तों मदरबोर्ड में लेना है, सी पी यू में नहीं लेना है। रैम जो है सी पी यू का अभिन्न घटक नहीं है, डाउट से दूर हो जाएं, ये बहुत बड़ा डाउट है, ये मुझे भी था। रैम जो है सी पी यू का अभिन्न घटक नहीं है। सबसे ज़्यादा तेज़ मेमोरी कौन सी होती है दोस्तों? हमेशा डाउट रहता है, मेन मेमोरी रहता है कि कैश मेमोरी की क्या रहता है, कि रजिस्टर रहता है। तो सबसे ज़्यादा कैश मेमोरी तेज़ होती है, उसके बाद मेन मेमोरी, उसके बाद फिर हार्ड डिस्क। एक डाउट होता है स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम में तेज़ कौन होता है, तो हमेशा ध्यान रखिए जो स्टैटिक रैम होता है वो हमेशा डायनेमिक रैम से तेज़ होगा, ये याद रखिएगा, इस डाउट को क्लियर रखिएगा। और स्टैटिक रैम के लिए कौन सा जो स्टोरेज एलिमेंट हमेशा यूज़ होता है, तो फ्लिप फ्लॉप आएगा उसके लिए, ठीक है। लेकिन अगर रजिस्टर पूछा है और पूछा है फास्ट कौन है, तो register memory is fast than कैसे, ये लेना है आंसर में, ठीक है। उसके बाद फिर बाकी जो भी आएगा कैसे के बाद। लेकिन स्टोरेज में जो है रजिस्टर की सबसे कम क्षमता होगी, स्टोरेज की सबसे कम क्षमता रजिस्टर में होगी, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि जो कैसे है ना वो कंप्यूटर से सीपीयू से सीधे जुड़ी रहती है कैसे, और जो एक एक्यूमुलेटर रजिस्टर होता है उसका क्या काम है, कंप्यूटर की सभी गणनाएँ को वो संपन्न करेगा। एक्यूमुलेटर रजिस्टर गणना हेतु होता है।
बायोस जो है वो रोम का ही एक प्रोग्राम है, इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा, रैम वगैरह नहीं आएगा। बायोस जो है रोम का ही एक प्रोग्राम है, ठीक है। और एक होता है पी ओ एस टी, है ना। तो पी ओ एस टी क्या होता है? पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, वो बायोस में ही संपन्न होगा, ठीक है। और रोम में जो संग्रहित प्रोग्राम है ना उसको ही हम लोग फर्मवेयर बोलते हैं। तो फर्मवेयर क्या होता है? फर्मवेयर जो है हार्डवेयर का सॉफ्टवेयर है। हार्डवेयर का सॉफ्टवेयर इसलिए है फर्मवेयर कि कोई भी जो टीवी है या कोई चीज़ ऐसा वीडियो गेमिंग वो डला हुआ है, उसमें पहले से प्रोग्राम लिख दिया है, वही उस हार्डवेयर के लिए पर्टिकुलर वही प्रोग्राम लिखा है, वो वैसा ही काम करेगा। तो उस हार्डवेयर के लिए सॉफ्टवेयर डला हुआ है, इसीलिए हार्डवेयर का सॉफ्टवेयर बोलते हैं, ठीक है। और जो फ्लॉपी डिस्क होता है वो आठ इंच होता है, उसको डिस्केट नाम से भी हम लोग जानते हैं फ्लॉपी डिस्क को। और जो जिप डिस्क है वो सौ से दो सौ पचास एम बी का कैपेसिटी होता है। जो एस एस डी होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव, वो बड़ा होता है एच डी डी से, क्योंकि सॉलिड स्टेट ड्राइव जो होता है दो सौ छप्पन जी बी का होता है। और जो हार्ड डिस्क ड्राइव है वो एल्यूमिनियम का बना होता है, उसके परत जो है आयरन ऑक्साइड की चढ़ी रहती है। और जो होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क है वो three point nine T T B capacity की होती है। और जो फ्लैश मेमोरी बोलते हैं ना हम लोग, वो फ्लैश मेमोरी क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेमोरी को ही हम लोग फ्लैश मेमोरी बोलते हैं। और फ्लिप फ्लॉप जो होता है हमारा एक बिट डाटा स्टोरेज कैपेसिटी रखता है, वो मात्र एक बिट डाटा। और जो हमारा डी रैम है ना, डायनेमिक रैम, वो हमेशा रेफरेंस रिफ्रेश रिक्वायरमेंट बोलेगा ना किसमें होता है, तो डायनेमिक रैम में होगा। तो दोस्तों आज मैं जितना हो सका है Memory topic में जो जो डाउट रहता है उसको वन लाइनर में मैं क्लियर किया हूँ। तो और अगर किसी टॉपिक में आपको जानकारी चाहिए जिसमें भी डाउट होगा उस टॉपिक का हम डाउट को क्लियर करने के लिए ज़रूर आएंगे। अगर आप लोग को अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक करें और ज़रूर कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा। अगर अच्छा नहीं लगा होगा तो भी बताएं कि फालतू लगा, और अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक करें और मुझे सजेशंस दें और मैं क्या कर सकता हूँ, क्योंकि जो भी डाउट लगा, जो भी कठिन लगा, हमेशा जो डाउट रहता है सबको, उसको क्लियर करने का प्रयास किया गया है और आगे भी प्रयासरत रहेंगे। Thank you so much for watching video.